Exercise 6.5 का फोर्थ क्वेश्चन देखते हैं। ये दिया हुआ है, which of the following can be the sides of a right triangle. यहाँ पर कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं, इसमें तीन तीन साइड्स दिए हुए हैं। जैसे पहला जो प्रॉब्लम दिया हुआ है फोर्थ का, उसमें 2.5 सेंटीमीटर, 6.5 सेंटीमीटर, 6 सेंटीमीटर, ऐसे ही सारे क्वेश्चंस में तीन साइड्स दिए हुए हैं और इन तीन साइड्स को देख के इनका कैलकुलेशन करके हमको ये बताना है कि क्या ये तीनों साइड्स मिलाकर एक राइट एंगल triangle बना सकते हैं। तो ये आ, कैसे पता चलेगा कि तीनों साइड्स मिलाकर right side right angle triangle बना सकते हैं कि नहीं बना सकते हैं। चलिए इसको देखते हैं वाइट बोर्ड में। फोर्थ क्वेश्चन का पहला पॉइंट दिया हुआ है, इसमें तीन साइड्स जो दिए हुए हैं वो है 2.5 सेंटीमीटर, दूसरा दिया हुआ है 6.5 सेंटीमीटर और तीसरा दिया हुआ है 6 सेंटीमीटर। तो इन तीनों साइड्स के बेस पे हमको ये बताना है कि क्या ये तीनों साइड्स मिला के एक राइट एंगल triangle बना सकते हैं या नहीं। तो राइट एंगल triangle के बारे में हमको एक चीज़ पता है, जो पाइथागोरस प्रॉपर्टी है उसमें हाइपोटेनस सबसे बड़ा होता है। ठीक है, अगर ये एक राइट एंगल triangle होगा सपोज, तो इस राइट एंगल triangle में एक हाइपोटेनस होगा, एक बेस होगा और एक परपेंडिकुलर होगा। तो इन तीनों में जो सबसे बड़ा साइड होता है उसको हाइपोटेनस बोलते हैं। तो इन इन तीनों में आप देखोगे तो 6.5 सेंटीमीटर जो है बाकी दो साइड से बड़ा है। इसका मतलब अगर ये राइट एंगल triangle बना रहे हैं तो ये हाइपोटेनस उसका होना चाहिए। तो यहाँ पर हम लिखेंगे we know that by Pythagoras theorem h square is equals to b square plus p square. ठीक है, अब यहाँ एच स्क्वायर हम 6.5 को क्यों लिखेंगे, अगर लिखना चाहें तो लिख सकते हैं, यहाँ पर इसी के बाद लिख सकते हो we know that in Pythagoras by Pythagoras theorem hypotenuse is the largest या maximum length of right angle triangle. अब यहाँ एच स्क्वायर इसको ले लेते हैं, इसको वैल्यू पुट कर देते हैं 6.5 का whole square is equals to base आप किसी को भी ले सकते हो, सपोज हम ले लिए 2.5 का होल स्क्वायर प्लस इसको लिख लेंगे 6 का स्क्वायर।
अब ये पाइथागोरस प्रॉपर्टी में इसको या पाइथागोरस थ्योरम में इन वैल्यूज़ को पुट करके इसको पहले सॉल्व करेंगे। अगर एल एच एस और आर एच एस इक्वल हो जाते हैं तो इसका मतलब ये होगा कि ये तीनों साइड्स मिला के एक राइट एंगल triangle बना सकते हैं। तो इसको आगे सॉल्व करेंगे। 6.5 point five into six point five कितना होगा, हम करेंगे 65 five into sixty five, five five ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव सिक्स ज़ा थर्टी प्लस टू थर्टी टू, six five ज़ा थर्टी, सिक्स सिक्स ज़ा थर्टी, थर्टी सिक्स प्लस थ्री थर्टी नाइन, ये हो गया five two, nine plus three twelve, three plus one four, ये आ गया forty two point two five. अच्छा, forty two point two five क्यों आया? डेसिमल चैप्टर अगर आप पढ़े होगे तो आपको अच्छे से पता होगा कि अगर दो पॉइंट वाले वैल्यूज़ को मान लो 6.5 और 6.5 को हम मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो यहाँ का एक डिजिट और यहाँ का एक डिजिट, यानी कि दो डिजिट हो गए, तो आंसर में राइट साइड से दो, दो डिजिट काउंट करके उसके पहले एक डेसिमल लगाया जाता है, ठीक है। तो ये हो गया 42.5 is equals to, left hand side हमारा का कैलकुलेट हो गया, राइट साइड देखते हैं टू, two point five into two point five, तो इसको सिंपल पहले 25 से मल्टीप्लाई कर देंगे, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन प्लस टू ट्वेल्व, अगेन टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, ये हो गया फाइव टू सिक्स। डेसिमल के बाद एक डिजिट है और दो बार मल्टीप्लाई हो रहा है, इसलिए यहाँ का एक डिजिट, यहाँ का एक डिजिट, दो डिजिट हो गया, तो राइट साइड से दो डिजिट काउंट करेंगे, हो गया six point two five plus ये है सिक्स, सिक्स का square, six into six thirty six हो गया। अब इसको ऐड कर लेते हैं, लेफ्ट हैंड साइड तो कुछ ऐड करने के लिए नहीं, तो ये forty two point two five ही रहेगा, इज इक्वल्स टू इन दोनों को ऐड कर लेंगे thirty six point zero zero plus two five यहाँ आएगा, डेसिमल के नीचे डेसिमल, और ये सिक्स यहाँ आ गया, ये ज़ीरो, ये हो गया five two point six plus six twelve, three plus one four, ये आ गया forty two point two five. अब आप देखोगे एल एच एस और आर एच एस दोनों इक्वल है, आप लिख सकते हो since L H S is equal to R H S, therefore these sides form can form a right triangle या राइट एंगल triangle, कुछ भी लिख सकते हो, ठीक है। फोर्थ का जो सेकंड प्रॉब्लम दिया हुआ है, इसमें जो तीन साइड्स दिए हुए हैं उसमें पहला है टू सेंटीमीटर, दूसरा है वो भी टू सेंटीमीटर, और तीसरा जो दिया हुआ है वो है फाइव सेंटीमीटर। यहाँ पर सेम चीज़ आप फिर से लिखोगे कि we know that by Pythagoras theorem या according to Pythagoras theorem hypotenuse is the highest side, ठीक है। फिर यहाँ पर आप इसको हाइपोटेनस मान सकते हो, ये होगा h is equals to five centimetre, P is equals to two centimetre और base B is equals to 2 centimetre. हमेशा जो सबसे बड़ा इसमें लेंथ दिया होगा, जो सबसे मैक्सिमम लेंथ दिया होगा, उसको हाइपोटेनस अज्यूम करना है, क्योंकि एक राइट एंगल triangle में हाइपोटेनस जो होता है सबसे बड़ा साइड होता है। अब देखते हैं इसको बाय पाइथागोरस थ्योरम यहाँ पर लगाएंगे फिर से, by Pythagoras theorem h square is equals to P square plus B square. H का वैल्यू यहाँ पर है 5, तो ये हो गया 5 का square is equals to P है 2, 2 का स्क्वायर प्लस बी भी है 2, 2 का स्क्वायर। कैलकुलेट करेंगे, 5 इंटू फाइव हो गया 25 is equals to 2 into 2 हो गया 4 प्लस 2 इंटू 2 हो गया 4। तो यहाँ पर 25 जो है 8 के इक्वल नहीं है, यहाँ पर आएगा L H S is not equal to R H S, therefore these cannot form a right triangle, क्योंकि L H S R H S अलग अलग है। अगर ये राइट एंगल triangle बना सकते तो इनका जो हाइपोटेनस का जो स्क्वायर है बेस और परपेंडिकुलर के स्क्वायर के इक्वल आना चाहिए था पाइथागोरस थ्योरम के अकॉर्डिंग, पर यहाँ पर एल एच एस और आर एच एस दोनों अलग अलग आया, इसलिए ये तीनों साइड्स मिलके पाइथागोर, ये तीनों साइड्स मिलके राइट एंगल triangle नहीं बना सकते। आगे देखते हैं फोर्थ का थर्ड प्रॉब्लम जो दिया हुआ है, इसमें जो तीन साइड है इसका है 1.5 सेंटीमीटर, दूसरा दिया हुआ है 2 सेंटीमीटर और तीसरा दिया हुआ है 2.5 सेंटीमीटर। अब यहाँ इन तीनों में अगर आप देखोगे तो 2.5 सबसे बड़ा है, तो 2.5 को हमको, हाइपोटेनस अज्यूम करना पड़ेगा। तो यहाँ पर लोगे h is equals to 2.5 centimetre, या हाइपोटेनस पूरा भी लिख सकते हो आप। B is equals to suppose 2 centimetre और परपेंडिकुलर का आप ले लो 1.5 सेंटीमीटर। लिखेंगे अकॉर्डिंग टू, या we know that by Pythagoras theorem, according to Pythagoras theorem h square is equals to b square plus p square. Hypotenuse का जो स्क्वायर होता है एक राइट एंगल triangle में बेस और परपेंडिकुलर के स्क्वायर का सम के इक्वल हो जाता है। तो यहाँ हाइपोटेनस का स्क्वायर होगा 2.5 का square is equals to base, base है 2 स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर 1.5 है, 1.5 का स्क्वायर। इसको कैलकुलेट करेंगे, 2.5 का स्क्वायर अगर निकालते हैं तो ये 2.5 इंटू 2.5, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव टू ज़ा टेन प्लस टू ट्वेल्व, टू फाइव ज़ा टेन, टू टू ज़ा फोर प्लस वन फाइव, ऐड कर देंगे हो गया five to six, six hundred twenty five. और डेसिमल कहाँ लगेगा, यहाँ पर, अ, दो डेसिमल वाले नंबर मल्टीप्लाई हो रहे हैं आपस में, इसका एक डेसिमल, सॉरी इस, इस डेसिमल के बाद एक डिजिट, इसके डेसिमल के बाद एक डिजिट, टोटल दो डिजिट। तो राइट साइड से दो डिजिट के पहले एक डेसिमल, यानी कि यहाँ पर ये हो गया six point two five is equals to two का square two into two four plus one point five into one point five, five five ज़ा टेन, सॉरी फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, फाइव वन ज़ा फाइव प्लस टू सेवन, ये हो गया वन फाइव ज़ा फाइव, वन वन ज़ा वन, ये हो गया five, seven plus five twelve, one plus one two, और पॉइंट के बाद दो डिजिट लगेगा यहाँ, सॉरी दो डिजिट के पहले एक पॉइंट लगेगा यहाँ, ये हो गया, तो ये हो गया टू पॉइंट टू फाइव। अब अगर इन दोनों को ऐड करेंगे, यहाँ हो गया ये तो सिक्स पॉइंट टू फाइव ही रहेगा, टू पॉइंट टू फाइव और फोर को ऐड करते हैं, फोर पॉइंट ज़ीरो ज़ीरो, पॉइंट यहाँ रह गया, टू यहाँ आ गया, टू फाइव इधर चला गया, ये अगर ऐड करेंगे तो ये हो गया फाइव टू, डेसिमल के नीचे डेसिमल, फोर प्लस टू सिक्स, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव। यहाँ पर एल एच एस और आर एच एस इक्वल हैं, इसका मतलब ये तीनों साइड्स मिलके एक राइट एंगल triangle बना सकते हैं। तो ये हो गया एक्सरसाइज 6.5 का फोर्थ क्वेश्चन।